ये लगातार मिलना चर्चा करना जरूरी भी हैं क्योंकि जैसे जैसे कोरोना महामारी को समय बीत रहा है नई नई परिष्टितियां भी पैदा हो रही हैं अस्पतालों पर दबाओ हमारे स्वास्त कर्मियों पर दबाओ रोज मरा के काम में निरंतरता का न आना पाना ये हर दिन एक नवी चुनवती लेकर आते हैं मुझे संतोष हैं कि हर राज्य अपने अपने स्तर पर महामारी के खिलाप लड़ाई लड़ रहा है और चाहे क्लेंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो हम अनुभव कर रहे हैं कि हम लगातार एक टीम बन करके काम कर पा रहे हैं और यही टीम स्पिरिट जो है वो एक परणाम लाने में हम सफल हुए है इतने बड़े संकट को जिस प्रकार से हमने मुकावला किया है उसमें सब का साथ मिल करके काम करना यह बहुत बड़ी बात है सभी माने मुख्यमंत्री जी आज 80 प्रतीशत एक्टिव केसिस हम जो आज मिले हैं इन दस राज्यों में है और इसलिए कोरोना के खिलाफ लड़ाई में इन सभी राज्यों की भूमिका बहुत बड़ी हो जाती है आज देश में एक्टिव केसिस छे लाग से जादा हो चुके हैं जिन में से जादा तर मामले हमारे इन दस राज्यों में है इसलिए ये आवशकतार लगी कि इन दस राज्यों के एक साथ बैठ करके हम समिक्षा करें चर्चा करें और उनकी जो बेस प्रक्टिसिस है उन्होंने किस-किस प्रकार के नए इनिशिटिव लिये हैं जैं सबके ध्यान में आएं क्योंकि हर कोई अपने अपने तरीके से प्रयास करी रहा है और आज की इस छर्चा से हमें एक दुसरे के अनुभों से काफी कुछ सिखने को, समझने को मिला है कही न कहीं ये एक भाव आज निकलकर आया है कि अगर हम मिलकर अपने इन दस राज्यों में कोरोना को हरा देते हैं तो देश भी जीत जाएगा साथियों टेस्टिंग के संख्या बढ़कर हर दीन साथ लाग तक पहुँच चुकी है और लगातार बढ़ भी रही है इससे संक्रमन को पहचानने और रोकने में जो मदद मिल रही है आज हम उसके परणाम देख रहे हैं हमारे हमाँ एवरेज फटलिटी रेट पहले भी दुनिया के मुकाबले काफी कम था संतोष की बात है कि ये लगातार और कम हो रहा है एक्टिव केसिस का प्रतिशत कम हुआ है रीकवरी रेट लगातार बढ़ता जा रहा है सुधरता जा रहा है तो इसका आर्थ ये है कि हमारे प्रयास कारगर सिद्ध हो रहे है सबसे अहम बात ये है कि इससे लोगों के बीज भी एक भरोसा बढ़ा है आत्मे विश्वाद बढ़ा है और डर का माहौल भी कुछ कम हुआ है और जैसे जैसे हम टेस्टिंग को बढ़ाते जाएंगे हमारी ये सफलता आगे और भी बढ़ी होगी और एक संतोस का भावम को अनुभव होगा हमने मृत्युदर को एक प्रतिसत से भी नीचे लाने का जो लक्ष रखा है इसे भी अगर हम थोड़ा और प्रयास करें बड़े फोकस में में प्रयास करें तो वो लक्ष भी हम हासिल कर सकते हैं अब आगे हमें क्या करना है कैसे बढ़ना है इसे लेकर भी काफिस पर्ष ता हमारे बीच में भी उभर करके आई और एक प्रकार से ग्रासूर्ट लेवल तक सब लोगों के दिमाग में पोँच गया है भी क्या करना है कैसे करना है कब करना है बात हिंदुस्तान के नागरी नागरी तक हम पहुचा पाए है अब देखें जिन राज्यों में टेस्टिंग रट कम है और जहां पॉजिटिव रेट ज्यादा है वहां टेस्टिंग बढ़ाने की जरुवत सामने आई है खास तोर पर बिहार, गुजरात, यूपी, पस्चिममंगाल और तेलंगरा यहां टेस्टिंग बढ़ाने पर खास बल देने की बात हम लोगों की बात्चीत में से उभर करके आ रही है सात्यों अब तक का हमारा अनुभव है कि कोरोना के खिलाफ, कंटेन्मेंट, कंटेन्ट ट्रेसिंग और सर्वेलन्स ये सबसे प्रभावी हत्यार है अब जनता भी इस बात को समझ रही है, लोग पूरी तरह सहयोग भी कर रहे है यह जागरुकता की हमारी कोशिशों से एक अच्छे प्रणाम की तरफ हम आगे बढ़े है हम कॉरंटाइन की ववस्ता इसी वज़े से आज इतने अच्छे तरीके से लागू कर पा रहे हैं एक्सपर्ट अब यह कह रहे हैं कि अगर हम सुरूवात के 72 गंटे में ही केसिस की पहचान कर ले तो यह संक्रमन काफी हद तक दिमा हो जाता है और इसलिए मेरा सबसे आगरह है कि जैसे हाथ दोने की बात हो दोगज की दूरी की बात हो मास की बात हो कहीं पर न थूंकने का आगरह हो इन सब के साथ अब सरकारों में और सरकारी ववस्ताओं में भी और कोरोना वारियर के बीज भी और जनता में भी एक नया मंत्र हमें बराबर पहुँचाना पड़ेगा और वो है 72 घंटे में जिसको भी हुआ है उसके आसपास के सब को उसका टेस्टिंग हो जाना चाहिए उनका टेस्टिंग होना चाहिए उनके लिए जो आवशक है वो व्यवस्ता होनी चाहिए अगर ये 72 घंटे वाली फॉर्मिला पर हम बल देते हैं ताब मानिए कि बाकी जो जो चीजे हैं उसके साथ आब इसको जोड़ देना है कि 72 घंटे के बीतर बीतर इन सारे कामों को कर लेना है और टेस्टिंग नेटवर्क के अलावा आरोग्य सेतु एब भी हमारे पास है आरोग्य सेतु की मदद से अगर हमारी एक टीम रेगुलर्ली उसका एनालिसिस करे तो बहुत आसानी से किस एडिया से शिकायत आ रही हम पहुँच सकते हैं हमने देखा कि हर्याना के कुछ जिले उत्तर प्रदेश के कुछ जिले और दिल्ली एक ऐसा कालखंड आया कि बड़ी चिंता का विशय बन गया सरकार ने भी दिल्ली में ऐसी गोश्णा की कि लग रहा था कि बड़ा संकट पैदा होगा तो फिर मैंने एक रिवीव मीटिंग की और हमारे होम मिनिस्टर सिमाद अमिज शिहाजी को नित्रत्म में एक टीम बनाई और नए सिरे से सारा एप्रोच किया उन पांचों जिल्लों में भी और शहर में भी दिल्ली में बहुत बड़ी मात्रा में हम जो चाहते हो पर नाम ला पाए मैं समझता हूँ कि कितना ही बड़ा कठिन चितर दिखता हो लेकिन सिस्टेमेटिक तरीके से अगर आगे बढ़ते हैं तो चीजों को हम हपते दस दिन में अपने तरब मोड सकते हैं और हैं हमने अनुभो करके देखा है और इसी रनदिती के भी जो मुख मिंदू यही थे कंटेन्मेंट जोंस को पूरी तरह से अलग कर देना जहां जरूरत पड़े वहां माइक्रो कंटेन्मेंट का भी आगर करना है हंद्रेट परसन स्क्रीनिंग करना है रिक्षा, आटो रिक्षा चालक और घरों में काम करने वाले लोगों को भी और अन्य हाइरिस लोगों की स्क्रीनिंग पूरी कर लेनी चाहिए आज इन प्रयासों का परनाम हमारे सामने है हॉस्पिटल्स में बहतर मैनेजमेंट आईसियू बेड़्स के संख्या बढ़ाने जैसे प्रयासों ने भी बहुत मदद की है साथियो सबसे ज़्यादा प्रभावी आप सबका अनुभव है आपके राज्यों में जमीनी हकीकत की निरंतर निग्रानी करके जो नतीजे पाए गए सफलता का रास्ता उसी से बन रहा है आज जितना भी हम कर पाए हैं वो आप सबके अनुभव उसमें काफी मदद कर रहे हैं मुझे विश्वास हैं कि आपके इस अनुभव की ताकात से देश ये लड़ाई पूरी तरह से जीतेगा और एक नई शुरुवात होगी आपके और कोई सुजाव हो, कोई सलाव हो तो हमेशा की तरह मैं हर समय आपके लिए उपलब्द हूँ आप जुरू बताईए और मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ साब्य सरकार के सभी अधिकारी भी आज मौजूद थे जिन जिन बातों का आपने जिक्र किया है जिसके चिंता कनिकले कहा है टीम पूरी तरह तुरंत ही उसको आगे बढ़ाएगी लेकिन हम जानते हैं कि यह जो कालखन होता है सावन, भादो और दिवाली तक का तो कुछ बिमारी का और बिमारियों का भी माहौल बन जाता है उसको भी हमें समालना है लेकिन मुझे विश्वास है कि हम जो एक प्रतिशत से नीचे मृत्यू दर लाने का लक्ष रीकवरी रेट तेजी से बढ़ाने का लक्ष 72 घंटे में सारे कॉंटेक परसंट को तक पहुँच करके उनकी विवस्ता करना इन मंत्रों को लेकर के अगर हम थोड़ा फोकस एक्टिविटी करेंगे तो हमारे जो दस राज्य जहां पर 80% केसिस हैं हमारे दस राज्य जहां 82% मृत्यू हैं हम दस राज्य इस पूरी स्थिति को पलड़ सकते हैं हम दस राज्य मिल करके हम भारत को विजय बना सकते हैं और मुझे विश्वास है कि हम इस काम को कर पाएंगे मैं फिर एक बार आपने बहुत समय निकाला समय की कमी के बावजूद भी बहुत ही अच्छे दंग से आपने अपनी सारी बाते रखी हैं मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ